बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ आसफ़ा, वेलकम है आपका myfoodfacts पर। कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक से दुआ है कि आपको अपने प्यारों के साथ खुश और आबाद रखे और आप पर अपनी रहमत का साया बनाए रखे, आमीन। आज मैं खुबानी की खट्टी मीठी chutney बना रही हूँ जो कि fruit chat के लिए, दही बड़ों के लिए इस्तेमाल होती है। बहुत ही आसान रेसिपी है। Khushq khubani ले ली है मैंने। इसको मैंने अच्छी तरह से वाश करने के बाद गर्म पानी डाल के तो इसको मैंने तकरीबन दो से तीन घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। यहाँ पर देखिए दो तीन घंटे हो चुके हैं। ये खुबानी जो है ना अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी है। इसको दबाने से इसके अंदर से गुठली जो है ना बहुत आसानी से निकल आएगी। बहुत ही आसान और मज़े की ये रेसिपी होती है और fruit chat में ख़ास तौर पर जो लाहौरी फूड fruit chat होती है उसमें इस्तेमाल होती है ये chutney. तो थोड़ी डिफरेंट स्टाइल से बनती है ये चाट। तो चलिए जी, सारी ही इसके अंदर से गुठलियाँ मैं निकाल लेती हूँ। इस तरह से बस हल्का सा दबाने से उसके अंदर से गुठलियाँ निकल आएंगी। आपने सारी गुठलियाँ निकाल लेनी है क्योंकि इसको फिर हमने कुक करना है और फिर ग्राइंड करना है, तो गुठलियाँ इसके अंदर से पूरी निकली हुई होनी चाहिए। तो जो इसका पानी है इसको भी इसके साथ ही डाल देंगे जिसके जिसके अंदर मैंने भिगोया था। अब मैंने चूल्हे पे एक देगची रख दी है, इसमें ये जो जितनी भी खुबानी है इसको मैंने चढ़ा दिया है। तो पाँच से सात मिनट के लिए इसको कुक करेंगे और कुक करने के बाद ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी, फिर ग्राइंड करना बहुत ही आसान हो जाएगा। आप इसको पकाने से पहले भी ग्राइंड कर सकते हैं, लेकिन मैं पकाने के बाद ही करती हूँ क्योंकि बहुत आसानी से ये फिर जो है ना ग्राइंड हो जाती है। हल्का सा मैंने इसको थोड़ा सा टेम्परेचर नॉर्मल होने दिया। अब इसको मैं सारी को ग्राइंड कर लेती हूँ। तो ये देखिए जी ग्राइंड हो गई है। अब चाहें तो इसको छान लें। अच्छा, मैंने पहले इसको छाना नहीं था, फिर मैंने इसको छान लिया था क्योंकि इसके जो भी इसके छिलके होते हैं ना वो फिर छानने से निकल आते हैं और ये बिल्कुल सॉफ्ट सा पल्प हमारे पास आ जाता है खुबानी का। तो ये देखिए सारे इसके निकल गए इसके अंदर से। अब इसको दोबारा से उसी बर्तन में मैंने डाल के पकने के लिए रख रख दिया। कुछ चीज़ें ऐड करेंगे इसमें। मैंने डाली है शक्कर, आप चाहें तो इसमें गुड़ भी डाल सकते हैं या फिर इसमें चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, ये खुश्क अदरक होता है, इसको सौंठ भी कहते हैं, इसको मैंने पीस लिया है, एक छोटा चम्मच वो डाल लिया, नमक डाला है, भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा डाल दिया है, चिली फ्लेक्स डाल दी है, इसमें मैंने थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल सकते हैं। आप चाहें तो थोड़ी शक्कर या थोड़ा गुड़ और थोड़ी चीनी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने एक ही चीज़ का इस्तेमाल किया है तो मैंने शक्कर ऐड की है। अब इसको जितना पकाएंगे ये थिक हो जाएगी, लेकिन पकाने से इसकी क्वांटिटी कम हो जाती है। तो बाज़ार वाले क्या करते हैं, इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर जो है ना वो ऐड करके डाल देते हैं। अब chutney को ज़्यादा देर तक महफूज रखने के लिए क्या इसमें मैंने ऐड किया है सिट्रिक एसिड। मैंने छोटा टीस्पून लेके ना तो उसका तीसरा हिस्सा बहुत थोड़ा सा आपने पकाने के बाद चूल्हा बंद करने के बाद वो डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो इस chutney को फिर छः माह तक इस्तेमाल कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगी।